गाइस, डोमेन नेम और वेब होस्टिंग पर्चेस करने से पहले हम डोमेन नेम और वेब होस्टिंग के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं डोमेन नेम आपकी वेब साइट का नाम होता है जैसे की Google.com, Amazon.com, Sony.com सो ये इन इंडिविजिल कंपनीज के डोमेन नेम है जिसका कुछ obviously size होगा MB में या GB में सो उसके लिए हमें इंटरनेट पे space purchase करना होता है और without डोमेन नेम और वेब होस्टिंग आप इंटरनेट पे अपनी site को live नहीं कर सकते सो चलिए डोमेन नेम और वेब होस्टिंग पर्चेस करते हैं इसके लिए आपको सबसे पहले एक website open करनी है sadamkasim.com forward slash hostgator hyphen india यह आपको redirect करेगा hostgator india की website पर और यह है hostgator का home page और यहाँ पर hosting की price हम देख सकते हैं just 99 rupees a month आपको सबसे पहले get started now पर click करना है वैसे तो बहुत सारी hosting companies है जो hosting services provide करती है but I recommend hostgator मैं 7-8 साल से hostgator use कर रहा हूँ और मेरे सारे clients की website hostgator server पर ही store होती है so यह है hostgator का pricing plan page यहाँ पर सबसे उपर एक option दिया है select server location आपको United States ही यहाँ पर रहने देना है क्योंकि United States का server अगर आप यहाँ पर select करते हो उसका price कम है as compared to Indian server यहाँ पर देखो आप Indian price 149 rupees a month है whereas US का server अगर हम लेते हैं just 99 rupees a month अगर आप 5 year का plan लेते हो so यह कुछ marketing strategies होती है but that's not a problem यहाँ पर मैं आपको recommend करूँँगा at least 12 months की hosting लीजिए एक साल की ताकि आप ज्यादे से जदे practice कर सको so यहाँ पर just 159 rupees a month की hosting package है हमारे पास now अगर आप single website host कर रहे हो so यहाँ पर मैं आपको recommend करूँगा starter plan चूज करने के लिए starter plan में आप single website host कर सकते हो 10 GB का आपको space मिलेगा that is enough 100 GB transfer है मैं आपको बाद में बतावाँगा क्या होता है 5 email accounts आप यहाँ पर create कर सकते हो यानि कि आप यहाँ पर business email account अपने बना सकते हो unlimited database है free SSL certificate है यानि कि आपकी website के आगे यह देख रहे हो आप symbol यह padlock symbol आपके domain के आगे add हो जाएगा जो कि आपके users को website secure दिखाएगा so mostly यह HTTPS protocol को add करता है आपके domain के साथ में already have a domain for your hosting plan आप यहाँ पर no click कर दो ताकि आप यहाँ पर एक domain name भी अपने website लिए purchase कर सकते हो alright so for example यहाँ पर मैं domain name select करता हूँ carbonclaps.com already selected है now आपको यहाँ पर ध्यान देना है इन सभी options को आपको uncheck कर देना है क्योंकि यह extra services हैं इनकी हमें वाखे नीड नहीं है और यहाँ पर आप देख सकते हो फिजूल में आपके extra पैसे भी यहाँ पर लग जाएंगे now click on continue अब host creator इस domain की सबसे पहले availability चेक करेगा कि यह domain name किसी और ने तो पहले नहीं खरीद रखा है तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह domain name available है यानि आप इस domain को purchase कर सकते हो और इसकी price है 749 rupees a year यानि कि 749 रुपय देखर कि आप एक साल के लिए इस domain को purchase कर सकते हो एक साल के बाद आप चाहो तो इसको renew कर लेना अगर आपको website की need नहीं हो तो आपको इसको renew भी नहीं करना है so let's click on add to cart so यहाँ पर checkout में हमारा domain name add हो चुका है double check कर लीजिए कि आपको domain name की spelling correct है या नहीं क्योंकि एक बार अगर आप इस domain name को purchase कर लोगे फिर आप इसको cancel नहीं कर सकते हैं या इसमें editing आप नहीं कर सकते हैं यहाँ पर बहुत सरे other extensions भी available हैं like carbonclaps.in, carbonclaps.net so it's up to you let's click on check out so यह shopping cart page है यहाँ पर आप अपने order को एक बार फिर से review कर लीजिए domain name आपने यहाँ पर select किया है जो कि 749 रुपीज ए यहाँ एक option और है protect your contact information by enabling privacy product 309 रुपे आपके और extra charge कर रहा है मैं आपको recommend करूंगा इसको uncheck कर दीजिए यह सिर्फ आपकी personal information को internet से hide कर देता है so इसकी हमें वाकिज जरूरत नहीं है और यहाँ पे single domain Linux hosting starter है यहाँ पे आपको यह hosting plan फिर से एक बार check कर लेना है और offer मिल रहा है अगर आप 2 साल की hosting लेते हो आपको 30% discount मिलेगा so it's up to you अगर आपको वाकिए ऐसा करना है तो grab offer पे click कीजिए आपको 2 साल की hosting हो जाएगी but let's start with 1 year so यहाँ पे total price है 3138 रुपए जिसमें आपको एक साल का domain होगा plus एक साल की hosting होगी इसके अंदर यानि आपको एक साल तक सारा headache आपको hosting का domain का सब किनारे होगा आपने simple websites को develop करना है बस so let's click on continue अब यहाँ पे आप अपना account create कर लो facebook से login कर सकते हो आप google से भी login कर सकते हो और यहाँ पे जैसे ही आप अपना login करोगे यह payment details आप से मांगेगा किसी भी credit यह debit card से आप payment कर सकते हो और आपको hosting purchase कर लेना है जैसे ही आप hosting purchase करोगे आपको एक welcome email आएगा host creator की तरफ से आपके email address पे तो उस welcome email में आपकी सारे details होगी login detail वगरा होगी so next lecture में मैं आपको बताऊंगा कि हम कैसे host creator में login करते हैं और cPanel क्या होता है और किस तरह से हम wordpress को install करेंगे see you in the next lecture